Chandigarh से 10 साल बाद कांग्रेस की वापसी हुई है और ये वापसी कराई है Manish Tewari ने।
करनी और कथनी में फर्क रहा है, उससे ये साफ प्रमाणित होता था कि भारत के संविधान पे खतरा है। बड़े-बड़े प्रदेशों में भारतीय जनता पार्टी बिल्कुल हाशिए पे पहुंच गई है। पर सरकार दो बैसाखियों पे चलेगी ना, एक बैसाखी चंद्रबाबू Naidu और दूसरी बैसाखी पलटू राम। श्री नरेंद्र मोदी का बेसिक डीएनए है, वो बेसिक डीएनए एक कोएलिशन की सरकार चलाने का नहीं है।
चंडीगढ़ से 10 साल बाद कांग्रेस की वापसी हुई है और ये वापसी कराई है Manish Tewari ने, जो चंडीगढ़ में ही पले बड़े हैं और आए, टिकट ली, चुनाव जीता, वापसी कराई। और हमारे साथ मनीष जी इस समय मौजूद हैं। बहुत बहुत स्वागत है मनीष जी आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत बहुत धन्यवाद।
मनीष जी, जब आपकी टिकट अनाउंस हुई और आज आप एक एमपी के रूप में हैं, लुधियाना, आनंदपुर साहब और फाइनली चंडीगढ़, जब आप नॉमिनेशन फाइल करने जा रहे थे, आपके पास एक किताब थी और एक नारा था कि संविधान नहीं बचेगा। क्या वाकई, मैंने शशि थरूर हो, जयराम रमेश हो, सभी से पूछा कि इस चुनाव में सबसे बड़ा मुद्दा क्या यही है? और आपके पास जब किताब देखी तो चंडीगढ़ के लोगों को भी शायद आप विश्वास दिलाने में सफल रहे कि वाकई बड़ा मुद्दा है।
<clears throat> देखिए, इस चुनाव में तीन बड़े मुद्दे थे और वो तीन बड़े मुद्दे आज भी उतने ही रेलेवेंट हैं जितने उस दिन थे। सबसे पहले कि हमारी आशंका थी कि 2024 इस मुल्क का आखिरी चुनाव ना हो। दूसरा कि भारत का संविधान जो डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी ने हमको दिया है, उस संविधान की रक्षा सुरक्षा करना, कि उसको खारिज ना किया जाए, क्योंकि जो लोग सत्ता में काबिज हैं उनके तरफ से जिस तरह के बयान आ रहे थे और उसके पहले जो उनके करनी और कथनी में फर्क रहा है, उससे ये साफ प्रमाणित होता था कि भारत के संविधान पे खतरा है।
जी। जी।
और तीसरा कि ये मुल्क एक बुनियादी ख्याल पे खड़ा है जिसको आइडिया ऑफ इंडिया कहते हैं। वो आइडिया ऑफ इंडिया क्या है कि जात, धर्म, मजहब, जब जबान से ऊपर उठकर इस संविधान ने सबको एक बराबरी का दर्जा दिया है। और इस भारत के ख्याल को पिछले दस वर्ष में कमजोर करने की पूरी कोशिश की गई। और जो चुनाव के नतीजे आए हैं, ये सही है कि भारतीय जनता पार्टी को चाहे 240 सीट आ गई हो, पर जो इंडिया अलायंस को दो सौ चौंतीस सीट आई हैं और बड़े बड़े प्रदेशों में भारतीय जनता पार्टी बिल्कुल हाशिए पे पहुंच गई है।
जी।
इससे ये जो तीनों आशंकाएं थी, इन तीनों आशंकाओं के ऊपर कॉमा लग गया है। मैं ये नहीं कहूंगा कि पूर्ण विराम लग गया है।
लेकिन आप, मैं चंडीगढ़ पे बाद में आऊंगा, लेकिन जिस तरह की राजनीति हुई है, जिस तरह का इस बार चुनाव हुआ है, 240 पर बीजेपी, 99 पर कांग्रेस, सबसे बड़ी पार्टी, लेकिन आंकड़ा कहते बहुमत, सरकार बनाने के लिए एनडीए बनाने जा रही है, टीडीपी है, Nitish है, सब साथ में है। अब फाइनली क्योंकि मीटिंग्स हुई और आप भी एक अनुभवी हैं, आप सीजन पॉलिटिशियन हैं, कहा कि ठीक है हम कोशिश करेंगे लेकिन अभी हम विपक्ष में बैठेंगे, ये तो फाइनली आ गया कि आंकड़े नहीं उतने आ पाए।
देखिए, ऐसा है कि नैतिकता का तकाजा यही कहता था कि अगर भारतीय जनता पार्टी के पास 240 सीट है, ये सरकार बना लें, पर सरकार दो बैसाखियों पे चलेगी ना, एक बैसाखी चंद्रबाबू Naidu और दूसरी बैसाखी पलटू राम। तो इसलिए आ, ये दो जो बैसाखियां हैं ये कितनी देर साथ देंगी ये समय ही बताएगा। और दूसरी बात ये है कि जो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी का बेसिक डीएनए है, वो बेसिक डीएनए एक कोएलिशन की सरकार चलाने का नहीं है, एक मिलीजुली सरकार आ, वो चलाने का नहीं है। तो इसलिए ये जो आने वाले दिन हैं, आने वाले महीने हैं, साल हैं, ये बहुत रोचक और दिलचस्प रहेंगे।
मनीष जी, जब आप चंडीगढ़ में आए, यहाँ पर किरण खेर थी और उन्होंने बयान दिया था कि मनीष भी यहीं के हैं, मनीष भी यहीं के हैं, आप यहाँ जन्म पढ़े भले हैं, खेले हैं, पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़े हैं, तमाम चीज़ें, तो आप पे कहीं ना कहीं भारी होने का।
देखिए, बेबुनियाद आरोप था। मैं किरण खेर जी का धन्यवाद करना चाहता हूँ। Kiran ji was very fair. अब चुनाव का प्रचार खत्म हो गया है। जिस तरह की बातें दोनों तरफ से कही गई वो नहीं कही जानी चाहिए थी। चुनाव दुर्भाग्यपूर्ण बहुत ही व्यक्तिगत हो गया है। अब चुनाव का प्रचार प्रसार खत्म हो गया है। अब सबको ज़रूरत है कि एक रचनात्मक दृष्टिकोण लेकर और शहर की जो समस्याएं हैं उनको हल करने के लिए एक समन्वय बनाकर, एक आपसी तालमेल बनाकर काम करना चाहिए।
आपको इतना मार्जिन उम्मीद थी कि 2504 वोट से?
देखिए, चुनाव चुनाव होता है। मेरे आ, सहयोगी थे मंत्रिमंडल में श्री सीपी जोशी जी, वो विधानसभा का चुनाव एक वोट से हारे थे।
सीपी जोशी एक वोट से हारे थे।
तो इसलिए चुनाव चुनाव होता है। लोगों ने जनमत दिया है। श्री संजय टंडन जी ने अच्छा चुनाव लड़ा।
संगठनात्मक दृष्टिकोण से भी उन्होंने, क्योंकि मुझे इकतालीस बयालीस साल हो गए संगठन में, मैं उनको चुनाव को देख रहा था और उन्होंने एक अच्छा चुनाव लड़ा। हाँ, जो चुनाव एक व्यक्तिगत स्तर पे उतर गया हम दोनों के बीच में, वो नहीं होना चाहिए था, दुर्भाग्यपूर्ण था। और पर जो बात चली गई चली गई और मेरा दृष्टिकोण हर समय रचनात्मक रहता है कि आगे की सोचने की ज़रूरत है, इकट्ठे काम करने की ज़रूरत है।
सरकार एनडीए की, एमपी कांग्रेस का, तो कहीं ना कहीं वो डेवलपमेंट है, वो कहीं ना कहीं चाहे कहीं भी हो, चंडीगढ़ हो कहीं भी हो।
देखिए, <clears throat> सरकार एनडीए भाजपा की थी, हम इक्यावन पे थे। आप जाके पूछिए श्री आनंदपुर साहिब में कितना काम हुआ पिछले पाँच साल में। मुझे कोई श्री आनंदपुर साहब से जीतने में दिक्कत नहीं थी, पर आ, मेरी एक ख्वाहिश थी जब से आ, मेरे पिताजी को आतंकवादियों ने शहर में शहीद किया था कि हमारे परिवार का खून इस मिट्टी में मिला हुआ है और मुझे इस मिट्टी की एक बार सेवा करनी है। नहीं तो चाहे मैं लुधियाना रहा हूँ, चाहे श्री आनंदपुर साहब रहा हूँ, हमने लोगों की सेवा करने में और लोगों के काम करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। इसीलिए आप देखेंगे कि श्री आनंदपुर साहब से, लुधियाना से आज भी आज भी बहुत भारी संख्या में लोग मेरे चुनाव में आए। लुधियाना में मैंने आखिरी चुनाव 2009 में लड़ा था, ये 2024 है। पंद्रह साल बाद भी अगर कोई याद रखता है तो इसका मतलब कुछ ना कुछ अच्छा तो मैंने किया होगा।
मनीष जी अब फाइनली एमपी हैं, कई सवालों के जवाब दिल करता खुल के लें। जब आप कहा जा, कहा जा रहा था कि चंडीगढ़ से टिकट नहीं मिली तो बीजेपी चले जाएंगे, चर्चाओं का दौर था, फिर पवन बंसल आपके चुनाव में नहीं आए।
देखिए, मुझे अब तिरतालीस साल हो गए कांग्रेस पार्टी में और आ, मैं विचारात्मक तौर पर कांग्रेस पार्टी से बंधा हुआ हूं, क्योंकि कुछ असूलों पे जिस पे ये मुल्क आधारित है, खासकर जिसे आइडिया ऑफ इंडिया कहते हैं, उसमें मेरी निष्ठा है। तो इसलिए ये बेबुनियाद मनगढ़ंत जो खबरें चलाई जाती थी, और मुझे इस बात का दुर्भाग्य, मुझे खेद भी है कि हमारे जो चैनल वाले मित्र हैं वो बगैर किसी चीज़ को वेरीफाई किए, you know, जब झूठ चलाते हैं पूरा दिन, तो उससे उनकी विश्वसनीयता पे फर्क पड़ता है। और आ, मुझे लगता है कि ये जो रिजल्ट आया है, शायद ये मीडिया की भी मदद करेगा गोदी मीडिया का टैग अपने आप से हटाने के लिए।
कितने लास्ट सवाल, इस एनडीए सरकार को क्या देखते हैं? आपने पलटू राम कहा और वो तो कह रहे हैं कि हम तो एनडीए के साथ हैं, कितना टाइम देखते हैं क्या?
देखिए, ऐसा है कि ये अटकलें लगाना सही नहीं है, क्योंकि मैं कोई ज्योतिषी तो हूँ नहीं, पर तिरतालीस साल हो गए मुझे भी सार्वजनिक जीवन में, और मुझे जो आने वाले महीने हैं या आने वाला साल है वो बहुत ही रोचक दिखता है।
बहुत बहुत शुक्रिया मनीष।
Thank you.
तो ये Manish Tewari कहा कि जो एनडीए की सरकार है वो अभी आने वाले महीने रोचक हैं। चंडीगढ़ का जो डेवलप का मुद्दा है वो जरूर है, उनके सामने वो चुनौतियां भी हैं, लेकिन इतना जरूर है कि चंडीगढ़ से जो ख्वाहिश थी कि उनके परिवार, क्योंकि उनके पिता यहाँ शहीद हुए थे, यहाँ सेवा करें, वो फाइनली पूरा हो गया। वीडियो जर्नलिस्ट उनके साथ उमेश शर्मा, News18 Chandigarh.